हेलो दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में हमारे पास ये देख लीजिए एक फ़ोन है Jio phone next, जो कि न्यू है दोस्तों। देख लीजिए डब्बे में पैक है, बॉक्स में पैक है। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम लोग ना ही इसकी अनबॉक्सिंग करने वाले हैं, ना ही इसका रिव्यू देने वाले हैं, सिर्फ और सिर्फ बात करेंगे हम battery mAh के बारे में। क्योंकि दोस्तों जो इसका बॉक्स है उसमें battery mAh कुछ और लिखा हुआ है और जो अंदर बैटरी है इसमें जो उसमें इसका mAh कुछ और लिखा हुआ है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोगों को पता चलेगा कि बॉक्स के बाहर और बॉक्स के अंदर बैटरी में क्यों डिफरेंस होता है, बैटरी में क्यों डिफरेंस लिखा हुआ है Jio phone next में। तो वीडियो में पूरा एंड तक बनना दोस्तों। और मैं एक बार आपको बता दूं कि जो बैटरी में बॉक्स में लिखा हुआ है battery mAh, वो लिखा हुआ है 3500 mAh। तो वीडियो में बने रहिए और अंदर हम देखेंगे कि इसमें कितना बैटरी बैकअप, कितना battery mAh है। तो ये हमने बॉक्स खोल लिया है दोस्तों, देख लीजिए। <clears throat> तो ये बॉक्स खोल लिया है, तो ये फ़ोन रहा हमारा और ये न्यू बैटरी है इसकी, नया फ़ोन है दोस्तों, ये देख लीजिए। लेकिन बाहर जो बैटरी में mAh लिखा हुआ था वो इसमें 3500 लिखा हुआ था, लेकिन जो बैटरी में mAh लिखा हुआ है वो आप देख सकते हैं, इसमें लिखा हुआ है 3400 mAh। तो दोस्तों <clears throat> अगर आप भी Jio phone next ख़रीद रहे हैं तो उसमें 3400 mAh की आपको बैटरी मिलने वाली है, ना कि 3500 mAh की बैटरी मिलने वाली है। आपको बॉक्स में दोस्तों शायद यह गलत लिखा हो या फिर <clears throat> मिस्टेक हो गया हो, ये तो कंपनी वाले ही जानेंगे। लेकिन जो अंदर और बाहर का डिफरेंस है मैं आपको बता रहा हूँ। बाहर जो बॉक्स में battery mAh है दोस्तों 3500 mAh है, और जो अंदर आपको मिल रही है वो 3400 mAh की बैटरी मिल रही है। अगर आप भी दोस्तों Jio phone next ख़रीद रहे हैं या फिर ख़रीद लिया है या फिर ख़रीदने वाले हैं तो आपको battery mAh का ज़रूर ध्यान देना है, क्योंकि इसमें 3400 mAh की बैटरी <clears throat> है। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करना। साथ में आपको बेल आइकन ज़रूर दबा देना है। हम ऐसी टेक्नोलॉजी से रिलेटेड, मोबाइल रिपेयरिंग से रिलेटेड नई नई वीडियोज़, अपने नॉलेजेबल वीडियोज़ अपने चैनल पर रोज़ अपलोड करते रहते हैं, उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। दोस्तों <clears throat> आज की ये छोटी सी वीडियो थी, आपको बस battery mAh के बारे में बताना था जियो फ़ोन के नेक्स्ट के। तो जो I hope कि आपको दोस्तों समझ आ गया होगा battery mAh इसका जो बाहर बॉक्स में लिखा हुआ है वो एक्चुअल battery mAh नहीं है, जो अंदर इसका बैटरी है वो 3400 mAh की इसकी बैटरी है। आज की वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक तो बनता ही है।